BA BSc BCom third semester के लिए को करिकुलर यानी human values and environmental studies का पेपर आप सभी को पढ़ना है। इसमें हमने लास्ट क्लास में करेक्टर बिल्डिंग, चरित्र निर्माण से संबंधित 25 क्वेश्चंस को सॉल्व किया था। एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया था। जैसा कि आपका जो पेपर है वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस ही उसमें आएंगे। तो उसके बाद अब हम आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और आज करेक्टर बिल्डिंग का चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किसी भी व्यक्ति के चरित्र के विषय में हमें किससे जानकारी मिल सकती है? किसी भी व्यक्ति के चरित्र के विषय में हमें किससे जानकारी मिल सकती है? तो हमें उस व्यक्ति के विचारों से, वचनों से, व्यवहार से, इन सभी से उस व्यक्ति के विषय में जानकारी मिल सकती है। तो आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 27, हमारा समग्र चरित्र किससे परिलक्षित होता है? हमारा समग्र चरित्र किससे परिलक्षित होता है? यानी जो आपका करेक्टर है वो करेक्टर कैसे शो होता है? तो ये शो होता है हमारे व्यक्तित्व से। तो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा कोई भी कर्म या आचरण हमारे ही के द्वारा निर्देशित होता है। हमारा कोई भी कर्म या आचरण हमारे ही के द्वारा निर्देशित होता है। तो यहाँ बीच में क्या होगा? तो यहाँ पर होगा विचार, यानी हमारा कोई भी कर्म या आचरण हमारे ही विचारों के द्वारा निर्देशित होता है। जैसे हमारे विचार होते हैं वैसे भी हमारे कर्म होते हैं। तो आप ऑप्शन सी पर टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारी विचार शक्ति को कौन निर्देशित करता है? हमारी विचार शक्ति को कौन निर्देशित करता है? तो जो हमारी इच्छाएं होती हैं, हमारी इच्छाएं हमारी विचार शक्ति को निर्देशित करती हैं। तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्प्रवृत्ति के बीज बोकर किसकी फसल काटो? सत्प्रवृत्ति के बीज बोकर किसकी फसल काटो? तो सत्प्रवृत्ति के बीज बोकर हम सच्चरित्रता की फसल काटते हैं, या कह सकते हैं कि अगर हम सत्प्रवृत्ति के बीज बोएंगे तो जो हमारा चरित्र है वो कैसा होगा? हमारा चरित्र सच्चरित्र होगा, अच्छा चरित्र होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या व्यक्तित्व की स्थायी संपत्ति बनकर सदैव उसमें विद्यमान रहते हैं? तो जो सद्गुण है, सद्गुण व्यक्तित्व की स्थायी संपत्ति बनकर सदैव उसमें विद्यमान रहते हैं। तो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी पवित्रता के ऊपर ही उत्तम चरित्र निर्भर करता है? किसकी पवित्रता के ऊपर ही उत्तम चरित्र निर्भर करता है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी सही होगा, मन। मन की पवित्रता के ऊपर ही उत्तम चरित्र निर्भर करता है। अगर मन ऑप्शन में नहीं है तो आप फिर विचार को टिक करेंगे कि विचारों की पवित्रता के ऊपर ही उत्तम चरित्र निर्भर करता है। लेकिन अगर मन ऑप्शन में है तो आप मन को ही टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा है कि सदग्रंथों के वास्तविक मूल्य को आंक पाने में भला कौन समर्थ हो सकता है? किसने कहा है कि सदग्रंथों के वास्तविक मूल्य को आंक पाने में भला कौन समर्थ हो सकता है? तो, तो ये कथन है स्वामी विवेकानंद का। तो आपका यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने दशकों पहले कौन सी मान्यता प्रतिपादित की थी? महात्मा गांधी ने दशकों पहले कौन सी मान्यता प्रतिपादित की थी? तो महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा के बारे में बताया था। तो आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन क्षेत्रों में सुधार लाने के लिए गांधी जी आजीवन प्रयास करते रहे? तो यहाँ पर जो तीनों क्षेत्र दिए गए हैं, इन तीनों क्षेत्रों में सुधार लाने के लिए गांधी जी आजीवन प्रयास करते रहे। तो आपका उपयुक्त सभी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी की दृष्टि में सामाजिक पाप पापों से प्रत्येक व्यक्ति को दूर रहना चाहिए। तो गांधी जी ने सात प्रकार के सामाजिक पाप बताए हैं। यहाँ पर आपका ऑप्शन बी सही होगा कि गांधी जी की दृष्टि में सात सामाजिक पापों से प्रत्येक मनुष्य को दूर रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनीति में सिद्धांत आवश्यक हैं, अन्यथा वह हो जाएगी। तो राजनीति में अगर सिद्धांत नहीं होंगे तो वो दिशाविहीन और दुष्परिणामों की जननी हो जाएगी। यानी जो आपका ऑप्शन सी है वो यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, के अभाव में सभी सुख भोग और वासना मात्र हैं। किसके अभाव में? तो आत्मा के अभाव में सभी सुख भोग और वासना मात्र हैं। तो आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। गांधी जी के अनुसार व्यापार सदाचार पर आधारित होना चाहिए, अन्यथा वह माना जाएगा। तो अगर व्यापार सदाचार पर नहीं आधारित होगा तो वो भ्रष्टाचार माना जाएगा। तो आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। गांधी जी की त्याग भावना केंद्रित है। गांधी जी की त्याग भावना मानवता केंद्रित है। तो आप ऑप्शन बी पर टिक करेंगे। एपीजे अब्दुल कलाम आजाद को सर्वप्रथम पद्म विभूषण से कब नवाजा गया? एपीजे अब्दुल कलाम आजाद को सर्वप्रथम पद्म विभूषण से कब नवाजा गया? तो यहाँ पर ऑप्शन देखा जाए तो जब एपीजे अब्दुल कलाम को पद्म विभूषण दिया गया था तो वो दिया गया था 1990 में, जो कि आपके ऑप्शन में नहीं है। और अब्दुल कलाम जी को पद्म भूषण दिया गया था, यहाँ पर वी को हटा दिया जाए, पद्म भूषण, तो पद्म भूषण दिया गया था 1981 में। तो एपीजे अब्दुल कलाम को सर्वप्रथम पद्म भूषण 1981 में दिया गया और पद्म विभूषण 1990 में दिया गया। दोनों चीजें आप ध्यान रखेंगे। Next question, question number 42, किसे जनता का राष्ट्रपति कहकर संबोधित किया जाने लगा? किसे जनता का राष्ट्रपति कहकर संबोधित किया जाने लगा? तो आप सभी को पता है कि एपीजे अब्दुल कलाम जी को राष्ट्रपति बनाया गया था, तो उन्हें ही जनता राष्ट्रपति कहकर संबोधित करने लगी। मिसाइल मैन की संज्ञा किसे दी गई? तो यहाँ पर भी APJ Abdul Kalam right answer होगा, इन्हें ही मिसाइल मैन के नाम से भी संबोधित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारी सभ्यता की विरासत और मूल्य प्रणाली पर व्याख्यान दिए जाने वाले सभाओं को किसकी कक्षा कहा जा सकता है? हमारी सभ्यता की विरासत और मूल्य प्रणाली पर व्याख्यान दिए जाने वाली सभाओं को हम नैतिक विज्ञान की कक्षा कह सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज नैतिक नेतृत्व का व्यवहार करना किसके लिए आवश्यक बताया गया है? तो नैतिक नेतृत्व का व्यवहार ये सबसे आवश्यक अध्यापकों के लिए बताया गया है। वैसे तो यहाँ पर आप टिक करेंगे सभी को, विद्यार्थी को भी, अध्यापक को भी, माता-पिता, इन सभी को नैतिक नेतृत्व का व्यवहार करना आवश्यक बताया गया है। लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ पर ऑप्शन में सभी को नहीं है तो आप अध्यापक को टिक करेंगे, क्योंकि अध्यापक नैतिक व्यवहार करेंगे तो स्टूडेंट भी उनको देखकर नैतिक व्यवहार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानाचार्यों एवं शिक्षकों की सहायता से छात्रों को एक ऐसी शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए जो प्रदान करे। प्रधानाचार्यों एवं शिक्षकों की सहायता से छात्रों को एक ऐसी शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए जो प्रदान करे। तो क्या प्रदान करे? राष्ट्र के प्रतिबद्ध नेता, खुशहाली, सुख समृद्धि, ये सभी चीजें प्रदान करे। तो आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल कलाम आजाद अपने जीवन की विभिन्न उपलब्धियों का श्रेय किसे देते हैं? तो इन्होंने अगर देखा जाए तो सबसे अधिक श्रेय इन्होंने अपने अध्यापकों को दिया है। तो आपका ऑप्शन सी सही होगा। वैसे तो माता-पिता को भी दिया है, लेकिन सबसे ज़्यादा श्रेय की बात करें तो इन्होंने सबसे ज़्यादा श्रेय अपने अध्यापकों को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल कलाम आज़ाद ने कहाँ जाकर स्कूली बच्चों से भेंट व वार्ता की? तो जो ऑप्शन में दिए गए हैं सभी जगहों पर जाकर इन्होंने बच्चों से भेंट की, उनसे वार्ता की। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज के युवाओं की आवाज़ क्या बताने में दृढ़ है? आज के युवाओं की आवाज़ क्या बताने में दृढ़ है? तो आज के युवाओं की आवाज़ अपने स्वप्न और अपनी दृष्टि दोनों को बताने में दृढ़ है। तो आप ऑप्शन सी को यहाँ पर टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक व्यक्ति कैसे भारत में रहना चाहता है? तो प्रत्येक व्यक्ति सुख समृद्धि, शांतिपूर्ण और सुरक्षित भारत में रहना चाहता है, यानी आपका यहाँ पर ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुख समृद्धि और शांति के संयोजन से किसी भी राष्ट्र में क्या होगा? सुख समृद्धि और शांति के संयोजन से किसी भी राष्ट्र में क्या होगा? तो इससे उस राष्ट्र की आर्थिक उन्नति होगी।
आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों के मस्तिष्क को किसकी संज्ञा दी गई? तो बच्चों के मस्तिष्क को एक कच्ची मिट्टी की संज्ञा दी गई कि बच्चों के मस्तिष्क को हम जैसे चाहे वैसे ढाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, माध्यमिक विद्यालयीन पाठ्यक्रम में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं कक्षा के समय डैश डैश प्रतिशत समय को कौशल विकास कार्यक्रमों में आवंटित करना आवश्यक बताया गया है। तो यहाँ पर 25% काम ऐसे होने चाहिए जो बच्चों को कौशल विकास के कामों में लगाया जाए, उन्हें कुछ चीज़ें सिखाई जाए। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद ने किस प्रकार की शिक्षा के महत्व को रेखांकित किया? एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद ने किस प्रकार की शिक्षा के महत्व को रेखांकित किया? तो इन्होंने मूल्य आधारित शिक्षा को महत्व दिया। तो आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल कलाम आज़ाद ने किससे नैतिक संवेदनशीलता प्राप्त करने का आह्वान किया? अब्दुल कलाम आज़ाद ने किससे नैतिक संवेदनशीलता प्राप्त करने का आह्वान किया? तो इन्होंने माता-पिता और शिक्षकों दोनों से नैतिक संवेदनशीलता प्राप्त करने का आह्वान किया। तो आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। तो इस तरीके से आज की क्लास में हमने चरित्र निर्माण से संबंधित 50 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। 50 नहीं, 55 क्वेश्चन हमने आज कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट क्लास में हम एक नए चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को भी कवर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।
आपके इस चैनल पर अब तक समाज मनोविज्ञान, असामान्य मनोविज्ञान, मूलभूत मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाएं, पर्यावरण मनोविज्ञान, निर्देशन एवं परामर्शन, शोध अनुसंधान, सांख्यिकी, मनोविज्ञान प्रैक्टिकल, सकारात्मक मनोविज्ञान और एक नया पेपर को करिकुलर से रिलेटेड वीडियोस अवेलेबल हैं।
इनके साथ साथ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस भी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी, जिसमें सोशल साइकोलॉजी से रिलेटेड, एबनॉर्मल साइकोलॉजी से रिलेटेड, पर्सनालिटी एवं मेंटल टेस्ट से रिलेटेड, स्टेटिस्टिक्स सांख्यिकी से संबंधित, रिसर्च यानी शोध से संबंधित, गाइडेंस काउंसलिंग परामर्शन एवं निर्देशन से संबंधित, इन्वायरमेंटल साइकोलॉजी और लास्ट में साइकोलॉजी प्रैक्टिकल से संबंधित कंप्लीट वीडियोस चैनल पर मिल जाएंगे। आपको इन वीडियोस के लिए सिर्फ यहाँ पर जो आपका वीडियो के नीचे टाइटल है, टाइटल के सामने आपको डिस्क्रिप्शन का एरो दिख रहा है, इस एरो पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आपको सभी प्लेलिस्ट के लिंक प्रोवाइड है।